हेलो फ्रेंड्स, चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम जानेंगे Open Office Calc में Chart यानी Graph को क्रिएट करना। तो चलिए शुरू करते हैं। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। यहाँ मैंने Open Office Calc ओपन कर लिया। यहाँ पास कुछ रिकॉर्ड इंसर्ट कर लेते हैं जिसके बेस पे हम Chart क्रिएट करेंगे। इनके लिए मैं तीन सब्जेक्ट ले लेता हूँ और उनके मार्क्स को फिल कर लेता हूँ जिसके बेस पे हम लोग फिर Chart बनाएंगे। यहाँ पास हमने तीन सब्जेक्ट के मार्क्स ले लिए, अमर, अजय, विजय, मैंने ऐसे ही नाम ले लिए हैं और इस, इनके जो मार्क्स हैं हिंदी, इंग्लिश और मैथ के ऐसे ही मैंने फिल कर दिए हैं आपको समझाने के लिए। इनका टोटल निकालने का formula equal to sum, bracket open करते हैं और इसे फर्स्ट सेल से लेकर लास्ट सेल तक इसे ड्रैग कर देते हैं और इंटर की प्रेस करेंगे तो ये इसका टोटल निकल गया। बस इसी फॉर्मूले को आपको नीचे ड्रैग कर देना है, ये ऑटो फिल हो जाएगा। अब इनका परसेंटेज निकालना है तो परसेंटेज निकालने के लिए फॉर्मूला होता है इक्वल टू मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, ब्रैकेट क्लोज, डिवाइड बाई, अगर मान के चलिए हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के तीन सब्जेक्ट हैं, ये भी हंड्रेड, ये भी हंड्रेड और ये भी हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड हो रहे हैं, तो इसे थ्री हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। ये आ गया सिक्सटी थ्री परसेंटेज, इसे नीचे ड्रैग कर दे रहे हैं, सिक्सटी थ्री, सेवेंटी थ्री और थर्टी एट ये परसेंटेज आ गए। अब इसके बेस पे हमें Chart क्रिएट करना है। तो आपको करना क्या है, पहले इस टेबल को पूरा सेलेक्ट कर लीजिए। ये टेबल को मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद ये इंसर्ट मेनू में आपको ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ Chart का। ये स्टैंडर्ड टूल बार में भी आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए यहाँ पर Chart ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, या तो आप इसके थ्रू इंसर्ट कर सकते हैं या इंसर्ट मेनू में जाके आप Chart को क्लिक कर सकते हैं, सेम ऑप्शन है। जैसे ही हम उस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं Chart वाले पे, तो यहाँ पर देखिए Chart के टाइप आ रहे हैं, बहुत सारे टाइप दिए हैं, कॉलम है, बार है, पाई है, जो भी आपको Chart लेना है यहाँ से आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज मैंने यहाँ से कॉलम Chart सेलेक्ट किया, यहाँ इसका लुक को अगर आपको थ्री डी में करना है तो थ्री डी लुक दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए अलग अलग है, इसका इफेक्ट आपको यहाँ नीचे अंदर दिख रहा होगा। यहाँ पर जैसे हम थ्री डी पे कर रहे हैं, ये नॉर्मल में ऐसा है, थ्री डी में ये देखिए यहाँ पर लुक चेंज हो जा रहा है। बॉक्स में देखिए किस तरह से दिखता है ये, ये अलग अलग स्टाइल में आप यहाँ चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है यहाँ पास डेटा रेंज अगर आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक सेलेक्ट किया है, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी मेरे को यहाँ चेंज नहीं करना, पूरा जो टेबल है हमारा उसको लेना है। उसके बाद यहाँ पास देखिए, यहाँ पास दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, डेटा सीरीज इन रो, ठीक है। अगर आप रो सेलेक्ट करते हैं तो जो भी रो है, जैसे कि नेम है, हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ है, टोटल है, परसेंटेज है, ये आपको यहाँ पास दिखाई देता है।
बट अगर इस बेस पे हम देख रहे हैं तो डेटा हमारा जो है वो क्लियर नहीं हो पाता है। यहाँ पर हम अगर कॉलम के बेस पे लेते हैं डेटा सीरीज इन कॉलम, तो यहाँ से हमें सीधे समझ में आ रहा है कि जो अमर है या अजय है, जो विजय है, इनके मार्क्स यहाँ पर क्या दिख रहे हैं। ठीक है, यहाँ कलर से ही आइडेंटिफाई हो जाता है कि ये ब्लू कलर जो है वो हिंदी के लिए है, ऑरेंज कलर जो है ये इंग्लिश के लिए है, येलो जो है यहाँ पास मैथ हो गया, और ग्रीन जो है टोटल के लिए, और रेड जैसा जो है वो परसेंटेज के लिए। तो यहाँ पास कलर से आइडेंटिफाई हो जा रहा है। इसे हम यहाँ पास फिनिश करते हैं। फिनिश करते हैं, यहाँ पास आप देख रहे होंगे जो मार्क्स हैं किस तरह से एक Chart के फॉर्म में आपको दिख रहा है। ये जो सब्जेक्ट जिसका हाई है, जैसे ग्रीन जो है वो टोटल है, तो टोटल सबसे ज़्यादा किसका दिख रहा है यहाँ पास, ये दिख रहा है यहाँ पास अलग अलग सब्जेक्ट का। बाद में अगर हम रिकॉर्ड में चेंजेस करना चाहते हैं, सपोज ये हमारा Chart तैयार हो गया है, जब भी हम यहाँ पर चेंजेस करेंगे तो ऑटोमेटिक हमारा जो Chart है उसमें चेंजेस हो जाएगा। जैसे यहाँ पर थर्टी थ्री लिखा है, अगर हम यहाँ सिक्सटी सिक्स लिखते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर Chart में ऑटोमेटिक चेंजेस हो जाता है। यहाँ फिफ्टी नाइन है, अगर यहाँ पर हम हंड्रेड इंसर्ट करते हैं तो ये देखिए Chart में ऑटोमेटिक चेंजेस आ जाता है। बाद में अगर आपको नए कॉलम, सपोज यहाँ पर हम एक नया कॉलम जोड़ते हैं, एक नया कॉलम अगर हम यहाँ ऐड करते हैं, सपोज इसके मार्क्स फिल करते हैं, सॉरी फ़ॉन्ट साइज डिक्रीज करते हैं थोड़ा, इसके बाद टोटल निकालने के लिए नीचे ड्रैग कीजिए तो इसका टोटल यहाँ आ जाएगा। परसेंटेज के लिए यहाँ पास ये ड्रैग कर दिया हमने। अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पास हमने एक नया रो, नया रिकॉर्ड और इंसर्ट किया है विक्रम करके, बट इसका रिकॉर्ड यहाँ टेबल में नहीं दिख, सॉरी Chart में यहाँ पास दिखाई नहीं दे रहा है। अब इससे भी अगर हमें Chart में ऐड करना है तो क्या करेंगे, तो इसके लिए आपको बस Chart पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इस पर लेफ्ट क्लिक करेंगे और लास्ट में आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा एडिट का, फिर इस एडिट वाले ऑप्शन पे जाएंगे। जैसे ही हम एडिट वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आप देख रहे हैं इसका जो स्क्रीन है वो चेंज हो जाता है। इसके बाद फिर से हमें इस Chart वाले पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पास आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा डेटा रेंज का। ठीक है, डेटा रेंज पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम डेटा रेंज पे क्लिक करते हैं तो डायलॉग बॉक्स आता है, यहाँ पास आप डेटा रेंज सेलेक्ट कर सकते हो फिर से। तो ये जो टैब दिख रहा है यहाँ पास सेलेक्ट डेटा रेंज, इस पर क्लिक करेंगे और फिर से आप पूरा जो रिकॉर्ड है जहाँ तक आप लेना चाहते हैं वहाँ सेलेक्ट कर लीजिए और देन ओके कर लीजिए। अब देखिए नीचे जो हमारा Chart है उसमें अजय, विजय और विक्रम, अमर, ये सारे रिकॉर्ड ऐड हो गए। ठीक है, इसके बाद अगर आप Chart का जो टाइप है, जैसे ये Chart अगर आपको पसंद नहीं आ रहा है, इसे आप चेंज करना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। इस पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ लिखा हुआ है Chart टाइप, Chart टाइप पे जाएंगे, यहाँ फिर से आप चाहो तो जो भी Chart आपको पसंद आ रहा है वो ले सकते हो।
यहाँ देखिए Chart का टाइप चेंज हो गया। ये जो Chart है इससे आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि किसका जो मार्क्स है फाइनली जो टोटल मार्क्स जो है वो किसका सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पर अजय का जो है वो ज़्यादा मार्क्स दिख रहा है। तो ये जो टेबल है, ये जो रिकॉर्ड है, यहाँ पर अगर आप चेंजेस करते हैं तो ऑटोमेटिक जो है आपका Chart जो है वो चेंज हो जाता है। नेक्स्ट चीज़ है इसमें और कुछ चेंजेस करने हैं Chart में, तो इसी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और जैसे कि यहाँ पास लिखा हुआ है इंसर्ट टाइटल, जैसे यहाँ पास कुछ हेडिंग आपको नहीं दिख रहा है कि Chart किस चीज़ का, अगर आप चाहते हैं इसमें टाइटल देना तो इंसर्ट टाइटल पे जाएंगे और लिखेंगे रिजल्ट। रिजल्ट हमने दिया, ये देखिए रिजल्ट जो है वो हेडिंग आ गया, इससे क्लियरली हो रहा है कि रिजल्ट है बच्चों का, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं इसका थ्री डी लुक, तो ऑलरेडी थ्री डी है, अगर बाय the way अगर आप थ्री डी लुक नहीं भी करते हैं तो बाद में भी इसका थ्री डी लुक कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा जो आप यहाँ साइड में देख रहे हैं, यहाँ परसेंटेज लिखा हुआ है, टोटल लिखा हुआ है, मैथ, इंग्लिश, हिंदी, ये जो कलर आइडेंटिफाई कर रहा है, इसको अगर आप हटाना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से हटा सकते हैं। बस करना क्या है आपको, ये जो डिलीट का ऑप्शन दिखता है यहाँ पर से डिलीट, वो आप कर देंगे तो आ जाएगा। यहाँ पर अभी देखिए लिखा हुआ है इंसर्ट लेजेंड, तो ये आ गया, और डिलीट लेजेंड। I think इससे रिलेटेड जो डाउट्स है वो आपको क्लियर हो गए होंगे कि इस तरह से हमें कैल्क में Chart बनाना है और कैसे उसको हम बाद में एडिट भी कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। धन्यवाद दोस्तों।